नमस्कार आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल विजाडव वेस्ट कुकिंग में तो आज मैं आपको बता रही हूँ लाल मिर्च का कुट्टा बनाने की विधी तो यहां पे मैंने लाल मिर्च जो थोड़ा सा लाल मिर्च अचार का भड़ते हुए बच जाता है जो भी हो आपके पास उसमें कर लें इसे ग्राइंड या कूट्ले और उसके बाद हरी धिनया की पत्ति को धो करके सुखा करके और काट लिया है उसके बाद हरा लहसुन लिया है इससे बहुत अच्छा टेज but senators ऊपर द्यायर आप चाहें तो गाट का भी ले सकते हैं और फ फिर मेंने लिया है खटाई खटाई आम्चूर का पाउडर बहुत ही जिए जादा इंपोरेंट है और थोड़ा सा नमक मतलब स्वाध के निसार नमक ले लेंगे और खटाई किपने करना बहुत ही जादा मिपोरेंट है और उसके बाद इक छोटी गडोरी- मतलब एक बड़ा चम्मच मैंने सरसो का तेल लिया है तो अब चलिए बनाते हैं तो इन सबी मसालों को हमें सबसे पहले मिक्स करना होगा तो इसमें थोड़ा सा तेल डालना है और हमें मिक्स कर देना है और आपको मैं वता दूँ यह अचार इतना टेस्टी लगता है इसके मह कोई भी अचारों पानी के संपर्क से दूर रखना होता है और पानी से दूर रखी और इससे साल भर तक स्टोर करके रख सकते हैं और जब आप सत्तू बना रहे हों या आप डाल के खा सकते हैं बहुत ही जादा अच्छा लगेगा जब सत्तू बना रहे हों तो इसको थोड उसी से इसमें ज्यादा तेल नहीं पड़ता है अगर आपका मन करें ज्यादा तेल वाला खाने का तो कोई बात नहीं आप डाल सकते हैं तो मैंने थोड़ा सा बेस्ट में तेल डाल दिया है और उसके बाद मैं इसमें डाल दे रही हूं ये मसाला हमारा लाल मिर्श का कुट्टा और इसको डाल के और फिर इसको बंद कर देना है धकन और धोक में दिखाते रहना है तो यहां पर आप देख रहे हैं ये लाल मिर्ज का साइड वाला जो पार्ट है उसी को मैंने कूट कर लिया है या जो थोड़ा सा खराब हो जाता है और फट जाता है उसका मैंने लिया हुआ है इसमें मतलब मैंने अच्छे वाले लालमिर्ज का अचार बनाया और उसका ये कुट्टा बनाया है तो आप देख सकते हैं हमारा अचार बन के तयार है तो बस इसे कुछ नहीं करना है ऐसे धकन बंद करना है और धूप में ले जाके रख देना है तो मैंने ठकन को कर दिया है बंद और बस अब इसे ले जाना है धूप में और धूप में ले जाकर इसको रख देना है और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें तैंक यू